नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप भी बिहार से इंजीनियरिंग कर रहे हैं और आपने इस साल एडमिशन लिया है, बीटेक फर्स्ट ईयर में आपने एडमिशन लिया है, बिहार के कोई भी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज हो या फिर प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज हो, तो आप लोगों को पता ही होगा जो aku patna है, सारे कॉलेज इसी से एफिलिएटेड हैं, ठीक ना। जो aku patna है उसी का कोर्स होता है बीटेक का, जो सारे जो इंजीनियरिंग कॉलेज होते हैं प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट हो, जो फॉलो करते हैं। तो बिहार में बीटेक में आप लोगों ने एडमिशन ले लिया। अब इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको जो बीटेक फ़र्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम है वो कब होगा, कैसे होगा, इसके लिए क्या सब करना होता है, फॉर्म कैसे भराता है, फॉर्म का फीस कितना लगता है, सारी चीज़ें फुल डिटेल्स में हम देखेंगे इस वीडियो में। सो आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखना है। ओके, तो सबसे पहले बीटेक फ़र्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम देखिए, देखिए दो आपका दो एग्जाम हर सेमेस्टर, टोटल आठ सेमेस्टर हैं, टोटल आठ सेमेस्टर में, और हर सेमेस्टर में आपको दो एग्जाम होते हैं, दो एग्जाम होते हैं, एक मिड सेम का एग्जाम होता है और एक एंड सेम का एग्जाम होता है। मिड सेम का एग्जाम और एक एंड सेम का एग्जाम। एंड सेम के एग्जाम देने पर आप नेक्स्ट सेमेस्टर में जाते हैं, एंड सेम का एग्जाम, जिसको आप इंटरनल और एक्सटर्नल एग्जाम भी बोल सकते हैं, ये दोनों एक ही चीज़ है। ओके, तो मिड सेम एग्जाम होता है आपका, मिड सेम एग्जाम आपका कॉलेज लेता है, ठीक है। मिड सेम एग्जाम आपके कॉलेज पर डिपेंड करता है कि वो कब लेता है और किस समय लेता है। और मिड सेम एग्जाम में कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं होती है आपका, कोई भी कुछ भी जो आपको टीचर पढ़ाए होंगे, जो टीचर पढ़ाए होंगे वही आपके सारे क्वेश्चन सेट करते हैं और वही आपका एग्जाम लेते हैं, ठीक है ना। तो ये कॉलेज पे डिपेंड करता है, टोटली आपके कॉलेज पे डिपेंड करता है। और बात करें एंड सेम पे एग्जाम, एंड सेम के एग्जाम जो होता है, एंड सेम का एग्जाम वो आपका aku patna पे निर्भर करता है। aku patna, aku patna जब चाहेगा वो एग्जाम लेगा। और प्रत्येक छः महीना, पाँच या छः महीने पे आपका एग्जाम होता है, पाँच या छः महीने पे आपका एग्जाम होता है एंड सेम का। तो बीटेक फ़र्स्ट सेमेस्टर का जो एंड सेम का एग्जाम होगा, मिड सेम तो आपका कॉलेज डिसाइड करेगा कि आपका लेना है, ठीक ना। मिड सेम जो होता है एंड सेम से पहले होता है, ऐसा नहीं कि पहले एंड सेम हो गया पहले मिड, उसके बाद मिड सेम होगा। मिड सेम जो होता है वो आपका पहले होता है, मिड सेम पहले होता है। ओके, तो पहले मिड सेम होगा उसके बाद एंड सेम होगा। मिड सेम हो जाने के बाद ही एंड सेम होता है। एंड सेम आपका होगा, जैसे आप लोगों ने अभी दिसंबर में आपने एडमिशन लिया है, ठीक, दिसंबर में एडमिशन लिया है, नवंबर दिसंबर में आपने एडमिशन लिया है, तो आपका जो एग्ज़ाम होगा मई में हो जाएगा, मई जून में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, मई जून से पहले ही आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक ना। बीटेक फ़र्स्ट सेमेस्टर एग्ज़ाम मई और जून से ही हो जाएगा। आपने जितने सब्जेक्ट्स पढ़े हैं उसको आपको अपने कवर कर लेना है। उसका क्वेश्चन बैंक भी आता है, ऑर्गेनाइजर भी आता है, उसका भी पीडीएफ, उसका भी वीडियो मैं डालूंगा ऑर्गेनाइजर का, अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो आ, मैं उसका भी डाल दूंगा। और एग्ज़ाम आपका मई जून में हो सकता है, ठीक ना, मई जून में आपका एंड सेम हो सकता है। और देखिए एग्ज़ाम के लिए आपको फॉर्म भरना होता है, फॉर्म तो सैंतीस सौ रुपया जो लगता है E B C, B C और जनरल, ये तीनों को सैंतीस सौ रुपया लगता है। जो एस सी एस टी होते हैं उनको मात्र सात सौ रुपया लगता है। S C S T category वाले को सात सौ रुपये लगते हैं, बाकी को आपका तीन हज़ार सात सौ रुपया लगता है और एस सी एस टी को सात सौ रुपया सिर्फ लगता है। बस आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरना होता है और कुछ नहीं करना होता है। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड आपको एग्ज़ाम से एक दिन पहले दे दिएगा, एग्ज़ाम से एक दिन पहले देगा, कोई दो दिन भी दे सकता है, लेकिन एग्ज़ाम से पहले एक दिन पहले ही एग्ज़ाम सबको मिलता है एडमिट कार्ड, ठीक ना। और जो सेंटर होता है, जो कॉलेज का सेंटर होता है, वो आपका होम सेंटर नहीं होता है, ठीक है ना। कोई दूसरा कॉलेज में ही आपको सेंटर देगा। बीटेक का जो एग्ज़ाम का सेंटर होता है किसी दूसरे कॉलेज में ही देता है, आपको कॉलेज में होम सेंटर नहीं होता है। लॉकडाउन में हो सकता था लेकिन अभी नहीं होता है, होम सेंटर नहीं होता है, ओके। उसके लिए आपको सिर्फ फॉर्म भरना होता है, उसके बाद एडमिट कार्ड निकलेगा, उसके बाद एग्ज़ाम होगा। और पढ़ाई कैसे करना है, तो पढ़ाई के लिए आप ऑर्गेनाइजर की मदद ले सकते हैं, क्वेश्चन बैंक की मदद ले सकते हैं। बाकी आप अपने सीनियर से भी पूछ सकते हैं कि सर आपने कैसे एग्ज़ाम पास किया बताइए। तो इस तरह से आप पूरा डिटेल्स इसमें देख सकते हैं। सीनियर से भी आप, सीनियर से आप हेल्प लेते रहना, सीनियर से आपकी हेल्प करेंगे इसमें कि कोई कैसा क्वेश्चन आता है। और जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी आपको उपलब्ध हो जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट भी मिल जाएगा, अगर डिस्क्रिप्शन में देखना आप वेबसाइट मिल जाएगा, वहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और भी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछना।